कि अब आपको धन्यवाद में पेश लखता हूँ दोश्कों विजेश लूप से पोल स्टूरेंट के पती अपना अभाग लखता हूँ जो पुलिसी रड़े के सामने जुगे नहीं उनका हार तोरा गया उनका पहर तोरा गया लेकिन उनका सम्मा निश्वात के लिए है कि जोस्तों वैसे तो अलग अवक्त्राओं ने आपको भीटे में बहुत सारी हाथ कही होने लेकिन वह करन्यचात होने के ना कि एक बार आप लोगों से साज़्ा करना चाक्ना में जो इस पीज़ी की रड़ाई को कहीं न कहीं गुम्राह करने के लिए इस्तिमाल किया जा रहा हैं वह यह है कि असर आप लोगों को यह सुनने को मित्ता होगा कि जे इनियू में टुकरे टुकरे का चाला लगा है अनू के बारे में कि J.E.U. में भृष्याएं रहती है, J.E.U. में सेक्स राकेट जलता है, J.E.U. के स्पुदे डर्ग्स का इस्तेमाल करते हैं, इन जीजों का इस्तेमाल दिया जाका है, हो सकता है कि आपमेंसे भो सारे लोगों को विसूर करते महुत बुरा लगता हूँ, और ये भी हो सकता ह कि आप में से भू सारे लोगों को यह भी मन में आता हो कि पता नहीं कौन लोग नारा लगा चाथ के चले गए और हम लोगों को आज इस बात के लिए तामना सुनना पड़ रहा है तो संवन्य में एक बात आपको बता लेका मूँ एक चीज़ आप ठमझेजिए कि जब किसी विद्वा की जमीन को कपजा करना होता है तो सबसे पहले उसको दायन दता है इसके दो हुद्रेश होते हैं एक स्वाट्र मुद्रेश होता है एक लॉंग कर्म उद्रेश होता है स्वाट्र मुद्रेश यह है कि जब उस विद्वा को द्रायन दता दिया जाएगा और धूम आठिया कर उसकी जमीन को कपजा करेंगे तो गाव और खास करके महिलाएं ही उन महिलाओं को पक्षुने खरी नहीं होता है और दूसरा सदा सदा के जिए समाठ में हमांसिक्ता स यह कहना चाहता हूं और जो लोग यहां अलग अगी मुस्की से आये हैं और जो लोग मुझे सुन रहे हैं उन लोगों को भी यह बताना चाहता हूं कि JNU 1969 में बना था जिस घटना का जिक्र बार बार किया जा रहा है वो घटना 2016 की है तो 2016 से पहले भी JNU था और 2016 के बाद आप ही JNU है इस बाद को आप समझेए तो 2016 की घटना का जिक्र बार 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 है ताकि आपकी हर जाए रिमान के पीछे आपके उस सवाल को कैसे गुम्राह कर दिया गया कैसे उसको दवा दिया जाए जवाब कहते हैं कि हमारी चीज क्यों पहाई गई तो वह जवाब में कह साहब आप बच्चों का भुष्ष खराब करने में इसकी चिल्टा आपको नहीं हो रहे ही जाए जोग मूर्टी को के नीचे अपसब लिटे गये हैं JNU स्टूडेंट उसका समझा नहीं कपते हैं लेकिन आपके बार बार देखा होगा कि प्रापगेंडा चैनल ने उस बा प्राणनंद के नाम पर लड़कियों के लिए एक नई उन्योस्ति खोल दीजिए जोगा क्या है मसला यह है कि वो दिवान पर जो तालिक कोती गई है इसको तो वो हाइलाइक करना चाहते हैं जून करके अपने कैमरे के फ्रेम में दिखाना चाहते हैं लेकिन बच्चों के घुष नचे करने के दूराइक करने के विए जो प्राणित मानता होती है समाच का कि लड़किया लुश्ति में जाकरके अञासी करती है उस प्राणित मानता को आधार बना करके आख नादरिकों के बीच ये मेसेश दहार पहुंचाने की कोरिशिश की जा रही है जेए कि मौ जुरा रहे हैं तो मैं देश के प्रिया टेक्सपेर्स को कहना चाहता हूं कि हमारे उपर तो दस वीश करोर थर्च किया जाता है पठान मंत्री जी की यात्रा पे 255 करोर रुपया थर्च किया रहा है आपके पैसे पे अब कोई आई-आसी कर रहा है तो वह इंसान है जिसको आप अपना पर्थी चुन करके इस बेश की संसर्ब में भिठाते हैं वह आपके पैसे पाई-आसी कर रहा है आप देखिए कि टेक्स के पेर के पैसे से इन्वेस्टी में चलनी चाहिए लेकिन टेक्स के पैसे से खुद्राप के मुखमंत्री के लिए 192 करोड का प्राइवेट जेट जरूब खरीडा जाना चाहिए अभी सर्कार ने कमा की जो हर्याना को घिरायक हूँ उनको 20,000 लुप्या अलग से में बिजली बिल के लिए विजली बिल के में को वजूर करने के लिए व्यरूर पती है उनको फिण हूई रहनी का ये घर मिल का ये स्टूडेंट को फिड़ी रहने के बिल लहा हूस्टल महीं मूल रणाई को बार बार घुम रहा करने के यह कहते हैं कि कि टुकरे टुकरे गयाएं कि लोग यहां पर पहुते हैं, मैं यहां खड़ा हूँ, इस मंच से खड़ा हुदर के बोलता हूँ, सरकार को चैलिंज करता हूँ, है तुम्हारी कुबत, फाइल करो चार्चित, जेल में डालो, फाजी पर अक्ता दो, इस बदनामी की साजिस को हम बरदास्त नहीं करेंगे, क्योंकि हम तुमको बता जेना चाहते हैं, क्या अब हम तो अभी पढ़ करके जेल में निकल गए, हमसे पहले कितने आये, जेल में पढ़े और जेल में नाम रोशन कर रहे हैं, आप जान बूज करके, हमको और हमारी चैंपल की तरह, एक सिंबॉलीजां करके, इस पुरे के पुरे इंवस्थी की लेगेशी को आप बदनाम करना चाहते ही, तो मैं कहता हूं, कि मुझसे जेल मुदी पहचान नहीं है, जेल मुके सहारे मैखाण हूँ, जेल मु को पहचान करनी है, तो जेल मुकी पहचान कीसी गटना से नहीं होगी उसका 50 साल का जो समाज को कंट्रिवूशन है उससे होगा और गटना के संबन में मैं आपको बता देता हूं इस बात को हमेशा यार रखिएगा कि किसी विद्वा महिला को जब समाज में बुली नजर से देखा जाता है जब उसके साथ बत्तमीरी करने का प्रियास किया जाता है अगर महिला उसको चुप्चा बरदास्त कर लेती है तो बहुत सती सावित्री हो जाती है अगर महिला उसका प्रतिकार कर देती है उसका गिरोज कर देती है तो उसको बच्चा ही करना शुरू कर देते हैं आप जेनियू के विद्यार थी है आप में सिखाता है आज जेनियू आपको सवाल के जवाब के उस जवाब पर भी सवाल करना सिखाता है जेनियू को अगर हम साध लिये जेनियू को अगर हम जीयों बड़ों का इवश्टी बनाने में काम लाब हो गए तो बाकी इवश्टी की हालत तो आप चानते हैं मैं बरे शंद के साथ एक बात आपको बताता हूं प्यार के मुखमंतरी सुसील मोधी का एक ट्विट आया है मैं डारेंटी करता हूं कि उस ट्विट में जो एस पे में होता है उस इंवश्टी के हंस्टरों के आप हालत देख लीजिए मैं क्या कहना चाहा हूं मैं ये कहना चाहा हूं कि इस देश की सिठ्चा व्यवस्था तो पहले ही बड़बात किया दे चुता है आप इस टेप इनवस्टी को जाकर के देख लीजिए आप सर्कारी को देख लीजे कुछ ग्रीट इंवस्टी है जहां पर ठीक से पढ़ाई हो रही है और जहां पढ़ाई हो रही है वो भी सर्कार के आंख में घाता बना हुआ है इसी लिए उनका यह पर्यास है जैसे महभारत काल में द्रोनाचार्ज ने एक लग का उफा कात लिया कि कोई बं द्रोनाचार हैं कि फिस बढ़ा देना चाहते हैं कि आज के बंचित लोग अपनी तरह यह दर्पार है यह जो साचिस है जो मॉडल है उसको समझने का जरूवत है और सबसे दुखदाई बात यह हैं कि जिनके बच्चें यहां पर आकर के पढ़ते हैं उनके दिमाग में सब से ज्यादा यह बात घुशाने का प्रियास किया जा रहा है कि आपके पैसे की बरवादी हो रही है इसके डेटा पर हम लगों को बात करना चाहिए कि कहां पैसे की बरवादी होती है जब 3,000 करोर रुपे में इस देश में मूर्ती बनती है तब पैसे की बरवादी नहीं हो करके जो हमारी असली राई है उसको गुमराः किया जा सके कहते हैं कि JNU के स्टूड़ेंट को मेरिक नहीं है तो मैं पूछना चाहता हूँ कि अमित साह का जो बेटा है तो देखने में बिल्कुर उनका फोटोपी लगता है तो जैसा है उसका का मेरिक है उसको कैसे बना दिय कि अपने गमरे में बुला करके क्रिकेट के डख्वर्थ लूइस नियंप पर ही बहुत करने लिए कि जो लोगों को लगता है कि हमारे घर में काम करने वाली का बच्चा जेरी इसे संस्थान इंपढ़ करते प्रेज़ी कर लेगा अंग्रेजी भी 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 जोड़ेगा चैनीज भी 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 जैटि कौर हिवस्ति को तौह रहा है एक वसाने वाला विक्ति है रिडियो में काम करता है जो लागी 10 उनों सब 300 रुपय रहा दिया गया है अरे दोस्त जब तुम बजार में केला खरीजिने के लिए जाते होगे ना तो कहता होगा 40 रुपय दर जयन तो कहता होगे हूँ 30 रुपय दर जयन में देगा जो केला खरीजिने के लिए जाते हो तो दस रुपय या का बार्जीन करते हो और तुमको 10 रुपय और 300 रुपय में कोई अंत्रा समझने नहीं आता है लास्ट में जो चैनल तुमको सेलरी दिया होगा ना उसमें अगर 300 रुपय काट करके भेजे तब जखे कि तुम तुम 300 के खिलाफ सवाव भटर जोगे मसला 3 रुपय का नहीं है मसला 10 रुपय या 20 रुपय का नहीं है मसला उस मन सिक्ता का ना कि इस देश में सिक्षा बेचने की बस्तू होगी या लोगों का संवेधानिक अधिकार होगा मसला इस बात का नहीं है कि एजुकेशन में लोगों से सिर्फ फिनांस के मॉडर को पैसा वस्लूला जाए इस पर हम लोगों को प्रस्म करने की जरूरत है और इसमें सबसे इंट्रेस्टिंग चीज लिए है कि दर्फ रुपय से बहा करके तीन सो रुपया नहीं किया गया है जब आप टोटल फीज को देखेंगे तो उसको बना करके 25 से 70 हजार रुपया सलाना कर दिया गया है और जेयरियों का आगरा कहता है कि 100 में से 40 ऐसे विद्यार की है जिनकी सालाना आमधनी परिवार की एक लाग से लेकर के डेर लाग रुपय के बीच में जिनको एक लाग से डेर लाग रुपय सली मिनता है मुझे बताइए वह पैसे अपने एक मच्चे पर इसका सबसे पहला आसर किसके उपर होगा इसके सबसे पहला आसर इस देश की धर्कियों के उपर होगा मैं अपनी फेंदी का उदाहरां देता हूँ मंच पे खाड़ा होकर कि यह नहीं बोलूगा कि मेरा परिवार बड़ा प्रोग्रेसिव है मेरी बहन जब 10th का एक्जामेशन पास की उसका प्रहाई बंग कर दिया गया लेकिन जब मैं 10th पास किया तो मुझे पहले के लिए पटना भेज दिया गया क्यों हमको सुर्खाथ पंग रहे हुए हैं हमें कुझ्या मेरका सबसे मेरिद ले करके पैड़ा हुए थे हमको और सन मिला क्योंकि हम बेटा थे हमारी बहर्म को अपिसर रिहницוס नहीं मिला और जो लग्ती नहीं पढ़ेगी तो वो जेनियर सुपा प्रेसिडेंट भी नहीं पढ़ेगी यह जो प्रिट प्रिजी की गई है सीधे तोर के समाज के जो सबसे कमजोन लोग है जो पिछरे लोग है, जो महिलाएं है, जो दलित हैं, जो आदिवासी हैं जो और चंचक हैं, जो गईब हो किसानों और मजदूरों के बच्चे हैं, वो अपनी पढ़ाई नहीं करपाईगे जो कि इस देश में जिसको पैसा है, वो तो और जेडी और च्छोड और केम्रीज में जाकर के पढ़ रहा है और वहीं आद्मी पैसा है, कि सिच्छा की सबसीडी पे खर्च नहीं होना चाहिए एसा है, लाज अगर होगा ना, तो आईना में अपना मूँ देख लिए आपका बच्छा और फोड में जब पढ़ने के लिए जाता है, तो वो भी किसी देश की जनता के टेक्स का पैसा है और वो भी कि इस सरकार के दौरा दिया जाने वाला सबसीडी है आपका बच्चा सबसीदी पेपर है और आपके बच्चे की पढ़ाई के लिए कोई और टेक्स भड़े तो आप छाती चोड़ा करके भूंते हैं और अपने ही देश में जब आपका टेक्स का पैसा इस देश के गरीब विध्यार्थों के ओपर खर्च होता है तो आपको पेद में दड़ बच्चारों क्या कि है कि आई-फॉन हुज करता है अरे हम तो आइफॉन क्या हम तो एपन का मवाइल खरीजना चाहते हैं एपन का घरी खरीजना चाहते है और एपन का कुछ होता है क्या? जादा टेक्स देना यह बात मैं आपको बता देना चाहते हैं जादमी जिसको सरकारी नोपरी नहीं मिला है उसको भी चुनाव लगने से पहले आई कि आप भरना परा था बताते जिए टेक्स को नहीं भड़ता है इस अपी दोग टेक्स नहीं भड़ रहे हैं और यह टेक्स का तर्क देने वाले लोग हैं उनको देखेगा कि मार्फ में सवाल यह मत पूछिये कि जेहियों की सिच्छा महंगी क्यूं है यह पूछिये कि आपकी सिच्छा महंगी क्यूं है यह सवाल आपको पूछी है कि पैसा नहीं है तो एक बात बताएए मोटा भाई को विधायक खरीजिने को यह पैसा है करोर करोर को यादे करके विधायक ख तो बेस्ट पढ़ाई करा सकते हैं इस मानसिक्ता को समझेंगे और इस लड़ाई को आगे बढ़ाएंगे तो मैं आपको बता देता हूं मैं बेगुत राजन सिधे आया हूं पूरा देश आज जेएउ की तरफ उम्मीद भरी नजों से देख रहा है एक बात और बता देखे हैं इन लोगों को जमीन से बड़ा प्रेम है कि जब भी बसंद कुल से गुजड़ते हैं ना या बसंद के स्क्वाइर माल में बाइट करके लगा रहे होते हैं साम को तो साम में जेएरी देख करके कहते हैं Do you know? What is the market value of this land? सुनिए ये जो आपका नज़रिया है ना इस नज़रिया के खिलाफ है हम ये देश जितना इस देश के अमीरों का है उतना ही देश के गरीबों का है इस देश को इस तरीके से हम देखना शुरू करेंगे तो हम इस देश में लोगतंद की भुल्याद को नहीं बचाएंगे और जब इस देश में सिख्षा नहीं बचेगी, वह देश भी आगे नहीं बन पालेगा। और मैं आपको स्टेट इन्वस्टी के हालत बता देता हूँ, जहां 20,000 स्टूरेंट हैं, वहां 10 सिख्षक हैं। जहां थोड़ी बहुत पढ़ाई हो रही है, उनको भी उस पढ़ाई से दिक्कत है। और कई बार क्या कहते हैं, कि J.E.U. के टीचर ही J.E.U. के खिलाप में लिखे हैं। तो हमको एग बात बताईए, वेवकूफों का कोई गां होता है, वेवकूफ का कोई गां नहीं होता है। लेकिन यह सवाल राइट का सवाल नहीं है यह राइट लोग का सवाल है इस बात को बना रहे हैं मैं समझता हूं को जान कुछ करते यह सवाल बना रहे हैं ताकि आम जंता से इस सवाल को काच दिया जाए और आम लोग जो हैं उनका JNU से जो एक संबंद हो सकता है उस संबंद को कमजोर कर दिया जाए लेकिन मैं आप JNU के विद्याथियों को आभार व्यक्त करता हूं और खास करके Student Union को Teachers Association को और वो सारे संगठनों को जो इस आम दोलन में शामिल हूए हैं कि आप उन्हें इस वि आप गई कि भाजपा आतंकियों को फंडिन करने वाली कंपनी से फंड लेकर के आतंकिवाद को खतम करना चाहते हैं इसको मॉस्टर इसको महाराश्टर के प्रकरण में हवाज दब गई लेकिन आपकी इस लगाई को दबाने की तमाम कोशिसों के बाद जूब आपने सरकों लगने के उस साहस को बढ़ा रखा आपके ओपर लाठियां चलाई गई आपके ओको बॉटर के ने छोड़ा गया तमाम पर तरजी की बत्तमीजियां आपके ओपर की गई लेकिन आपने साहस से और अपनी एकता से इस देश की जनता को यह मेसेज पहुँजा दिया है कि हम स अब करता हूं कि इसी तरीके से आप एकता वज रहे और उस नारे को तुरा करके मैं पर लाठ आपके खत्म करने गई जुल्मी जब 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 जुल्मी करेगा सी फिस्विर्धी के रतियारों से चुर्णी मुंस तो धस्त करेंगे एकता बझ कातारों से इकता कि करका हमें खिलाब जिन्दाबाद हमारी एक का जिन्दाबाद